एक बार चार दोस्त डिम्पल, पूजा, राकेश और उज्जवल ने एक प्लान बनाया कि क्यों ना हम सब उदयपुर घूमने चले इस वीकेंड पे। जब प्लान कंफर्म हो गया तो चारों मुंबई एयरपोर्ट से उदयपुर आ गए। अब उदयपुर से 85 किलोमीटर दूर कुंभलगढ़ के लिए वो चारों निकल गए। अभी फिलहाल शाम के करीब 6 बज चुके होंगे। ऐसे में कुंभलगढ़ के लिए एंट्री बंद हो चुकी थी, तो उन्होंने पास में एक होटल में रूम ले लिया। उज्जवल और राकेश दोनों का यूट्यूब पे एक हॉन्टेड व्लॉग वाला चैनल था, जहां दोनों नाइट में हॉन्टेड व्लॉग शूट करके डाला करते थे। लेकिन उन्हें नहीं पता था कि आज उनका ये आखिरी वीडियो भी हो सकता है। अब राकेश और उज्जवल दोनों ने अपना कैमरा सेटअप रेडी किया और निकलने ही वाले थे, तभी डिम्पल और पूजा बोली, हम भी साथ चलेंगे। लेकिन राकेश बोला, देखो ये जगह लड़कियों के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। यहाँ भूतों और जानवरों से ज़्यादा इंसानों का खतरा है जो लूटपाट भी कर सकते। लेकिन डिम्पल बोली, हमारे पास सिक्योरिटी के लिए गन भी है तो डर किस बात का, हम भी साथ चलेंगे ना। अब चारों साथ पे थे, लेकिन पूर्णिमा की रात में कुछ ठीक ठाक नज़र आ रहा था। अभी करीब रात के 11 बजे थे और सुनसान रात में अजीबोगरीब जानवरों की आवाज़ें भी आ रही थी। ये आवाज़ें राकेश और उज्जवल के लिए नॉर्मल बात थी, लेकिन डिम्पल पूजा के लिए नई बात थी, इसलिए वो डर रही थी क्योंकि वो पहली बार रात में इस तरह से बाहर निकले थी। उज्जवल और पूजा एक बाइक पे थे, वही राकेश और डिम्पल दूसरी बाइक पे थे। अब कुछ दूर रास्ता तय करने के बाद आगे बाइक जा नहीं सकती थी, इसलिए उन्हें बाइक्स को वही पार्क करनी पड़ी। अब हम चारों जंगल के रास्ते अंदर थे। हम चाहते थे कि कुछ अच्छा हॉन्टेड वीडियो शूट हो जाए। तभी अचानक से ऊपर पहाड़ों से कुछ जानवर उतर के आए और उन चारों के पीछे पड़ गए। अब राकेश ने हवाई फायर भी किया, लेकिन वो डरे नहीं। अब उनकी जान आफत में थी। जंगली जानवरों का शिकार वो कर नहीं सकते थे क्योंकि ये गैर कानूनी है। अब चारों ने भागने का फैसला किया, लेकिन आनन फानन में उज्जवल, राकेश और डिम्पल पूजा चारों अलग अलग हो गए। अब चारों ने सोचा कहीं ना कहीं आगे जाकर मिल जाएंगे, लेकिन राकेश और उज्जवल दोनों साथ आ गए, लेकिन डिम्पल पूजा का कोई अता पता नहीं था। अब राकेश और उज्जवल को खुद से ज़्यादा डिम्पल पूजा की चिंता थी, तो वो फिर से उस जंगल की तरफ बढ़ने लगे कि शायद वो कहीं दिख जाए। अब ना कि जंगली जानवर नज़र आ रहे थे, ना ही डिम्पल पूजा, और ना ही मोबाइल में नेटवर्क था। फिर जंगल में काफ़ी देर छानबीन करने पर राकेश और उज्जवल को डिम्पल रोती हुई अवस्था में मिली। वो किसी और इशारा करते हुए बोली, उधर। जब दोनों ने उसके किए हुए इशारों की तरफ देखा तो उनके होश उड़ चुके थे। वहाँ 4-5 भेड़िए एक ग्रुप में किसी का शिकार कर रहे थे। अब राकेश और उज्जवल को लगा कि पूजा उनके बीच नहीं रही। राकेश ने फायर करके भेड़ियों को भगाया, लेकिन वहां देखकर उनके होश उड़ चुके थे। भेड़ियों का शिकार हुई पूजा नहीं बल्कि खुद डिम्पल ही थी। अब वो इस बात को लेकर कंफ्यूज हो गए कि अगर ये डिम्पल ही थी तो उनके साथ में कौन है। दोनों ने डर कर पीछे की ओर मुड़ कर देखा तो डिम्पल अब bhediya में तब्दील हो चुकी थी। शायद मरने के बाद उसने bhediya का रूप धारण कर लिया था। अब वो दोनों आगे आगे, पीछे डिम्पल की आत्मा वाला bhediya, जैसे तैसे करके वो दोनों जान बचाकर भागे और एक पेड़ के पीछे छुप गए। और bhediya भी कहीं नजर नहीं आ रहा था। अब दोनों वो पेड़ के नीचे बैठ गए। अभी कुछ ही देर हुई कि ऊपर से खून की कुछ बूंदें राकेश के ऊपर गिरी। अब राकेश ने ऊपर की ओर देखा तो उसके होश उड़ चुके थे।
ऊपर कोई और नहीं बल्कि डिम्पल ही थी। राकेश और उज्जवल अब डर के मारे भाग रहे थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि दोस्त होते हुए डिम्पल उनका पीछा क्यों कर रही है और पूजा कहाँ गायब हो गई। दोनों ने सोचा क्या पता पूजा भाग के होटल की तरफ पहुंच गई हो, इसलिए दोनों ने डिसाइड किया कि वो होटल की तरफ भाग जाए। जब वो दोनों होटल पे पहुंचे तो डिम्पल पूजा दोनों होटल पे सुरक्षित थी। यहाँ तक तो उनको एक भी खरोच नहीं थी। अब उन दोनों को उनकी आंखों पे यकीन नहीं हो रहा था कि ऐसा कैसे हो सकता है। जब उन्होंने डिम्पल पूजा को कुछ पूछा कि तुम इतनी देर कहाँ थी, तो वो बोली हम तो सीधा ही होटल पे आ गए कैसे भी करके। अब यह मुद्दा उनके लिए पहले ही बन चुका था। चारों रात को उसी रूम में सो गए। अब सवेरा हो चुका था। उठकर देखा तो डिम्पल पूजा गायब थी। राकेश ने उज्जवल को उठाया, आसपास देखा, दोनों मिली नहीं। पूरी होटल ढूंढने पर भी नहीं मिली, लेकिन दोनों ने किसी को कुछ बताया नहीं। अब दिन भर जंगल में इधर उधर भागते रहे, ढूंढते रहे, लेकिन दोनों का कोई अता पता नहीं था। रात को फिर से राकेश और उज्जवल ने एक सीक्रेट अभियान जारी किया। अब वो फिर से ढूंढने के लिए निकल गए। कुछ दूरी तय करने पर उन्हें एक जंगल में एक झोपड़ी दिखाई दी। झोपड़ी के बाद भेड़िए नजर आ रहे थे और अंदर किसी की रोने की आवाज़। अब राकेश ने हवाई फायर करके भेड़ियों को भगाया। दरवाजा हाथ लगाते ही खुल गया, लेकिन झोपड़ी के अंदर से अजीबोगरीब बदबू आ रही थी और खून के धब्बे धब्बे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वहाँ डिम्पल और पूजा की लाशें पड़ी हुई है। राकेश पास जाकर डिम्पल को हिलाते हुए देखता है, डिम्पल। उज्जवल भी पूजा को हिलाते हुए देखता है, पूजा। ऐसा लग रहा था कि दोनों मर चुकी है। अब दोनों ने डिसाइड किया कि इस झोपड़ी से बाहर निकल जाए। वो जैसे उठे ही थे कि दोनों का हाथ पकड़ लिया। लाशें अब हंस रही थी और वो भेड़िए में तब्दील हो रही थी। जैसे तैसे धक्का मुक्की करने के बाद दोनों वहां से भाग गए। एक तरफ राकेश तो दूसरी तरफ उज्जवल, पीछे पीछे डिम्पल पूजा। अब इधर उधर भागने के बाद अचानक से चारों एक रास्ते पर आ जाते हैं। अब राकेश और उज्जवल की मौत सर पे थी। अब क्या राकेश और उज्जवल बच पाएंगे, ये देखना पड़ेगा नेक्स्ट पार्ट में। उम्मीद करते हैं कि अब तक की horror story आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कीजिए और कमेंट करके आप हमारा हौसला भी बढ़ा सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो के लिए आपको अपडेट मिलते रहे। जल्द ही हम इसका नेक्स्ट पार्ट भी लेकर आएंगे।